तो अगर नमस्कार इसे अबनीज में सभीका स्वागत है मैं सर्टा कुमार और आप देखें हैसे अबनेज आज अमें चंतरमंतर पर यहाँ पर धर्ना प्रजर्शन करने के लिए कुछ लोग आया है आपसे पूछना चाहते हैं कि आप धर्ना प्रजर्शन पर आये तो आपक इनको ऐसी में सामिल किया जाए, इनके प्रमाण पत्र बनाए जाए और जो ए, इनको भी जो एक मुखे दारा में सामिल किया जाए, आज विकास से बहुत दूर हैं ये लोग, अगर इनका आर्थिक सर्वे करा जाए, या सेक्षिक रूप से सर्वे करा जाए, सबसे जादा पता चलेगा, इन जातियों के सबसे जादा बच्चे अनपड हैं और यूवाव जो बुजूर्ग हैं उनकी बात छोड़ो, जो आज नई जनरेशन हैं, उसमें भी सिक्सा का अभाव है और रोजगार नहीं है, लाँखो जो यूवाव हैं, रोड़ पर हैं, रोजगार ढून रहे हैं, रोजगार की तलाप सामिल होने के लिए इसलिए चाह रहे हैं, जब लगबग 70 वर्ष हो चुके हैं देश समय जब आंदोलन चल रहे थे देश को आजाद कराने के लिए हमारे लोगों ने भी कुर्वानिया दी हमारे लोगों ने भी लाटियां खाई हमारे लोग भी फांसी पर जूले उन्होंने ये सपना देखा था कि हमारी जो जनरेशन है ये भी देश की मुखेदारा में सामिल होगी सबी तपके के लोगों के साथ में इन जातियों का भी सम् है इन सत्रे जाती कोय भी भूमी का एस डेश में है नहीं ऐसा लगता है महां अगर अगर आपके मांग़े नहीं होती तो आपका अगला कदम की एयोगा देखिए मैं यह पताना चाहता हूं पांडव सैना जो है हमारी कोई जाती द्हरम या किसी विशेश धरम की नहीं है सभी जातियों की सभी द्रमों की है और ना ना यह लड़ा कूह भी नहीं है सांति पूरवक हम लोग प्रदसन करते हैं जgebiaकी व्यक्तिया, किसी भी जातिया, किसी भी दहर्म की आवाज कोई उठाता नहीं है, उसकी आवाज ये पांड़व साना उठातीया, अगला कदम हमारा ये होगा, यदि हमारी बात नहीं मानी गई, हमारी आरी मांग नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सबी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले